सो हेलो एवरीवन, जो लोग JAG entry and T E S entry का इंतज़ार कर रहे थे, इंडियन आर्मी की तरफ से नोटिफिकेशन आउट हो गया है। अगर आपने नहीं देखा है तो जल्दी से जाके देख लीजिएगा, ठीक है। तो एक शॉर्ट में वीडियो बना रहा हूँ और फुल जानकारी इसी वीडियो में आपको मिल जाएगा। तो क्या आप, आपको नोटिफिकेशन, उसका नोटिफिकेशन आया है तो नोटिफिकेशन आपके सामने है और आप देख सकते हैं निम्नलिखित कोर्सों के लिए ऑनलाइन आवेदन आमंत्रित किए गए हैं और ये आपका 19 जनवरी से स्टार्ट हो गया है और 17 फरवरी तक चलने वाला है, ठीक है। इस बीच में आपको ऑनलाइन आवेदन करना है, अगर आप एलिजिबल हैं तो आप कर लेना, बिल्कुल भी इंतज़ार मत करना, ठीक है। और पुरुष, पुलिस, पुरुष और महिला दोनों के लिए यहाँ पे वैकेंसी आई हुई है आपकी। और इसमें लिखा है कि ten plus two T E S forty seven course जुलाई 2022 के लिए ऑनलाइन आवेदन इसकी ऑफिशियली वेबसाइट जो कि W W W dot join Indian army dot N I C dot in पर 24 जनवरी 2022 से 23 फरवरी 2022 तक खुले हैं। और टी ई एस सैंतालीस कोर्स के लिए जी मेंस 2021 अनिवार्य है, जो कि आपको पता है। और नोटिफिकेशन में बस यही बताया गया है कि जी मेंस अनिवार्य कर दिया गया है, ठीक है। अगर आप T E S forty seven course के लिए हैं तो आप जी मेंस, अगर नहीं है तो आप बिल्कुल छोड़ दें कि आप नहीं भर फॉर्म को फिल कर सकते हैं। यह कक्षा बारहवीं में पी सी एम यानी फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ में आपके न्यूनतम जो अंक हैं वो साठ परसेंट अंक होने चाहिए, तभी आप इस फॉर्म को भरने के लिए एलिजिबल हैं। तो थोड़ी जानकारी और जान लेते हैं जो कि मुझे लगता है कि आपको बताना चाहिए। तो ये है आपकी, सबसे पहले बात करते हैं जैग एंट्री की। तो जैग एंट्री के टी ई एस एंट्री की, तो टी ई एस एंट्री की बात करते हैं यहाँ पे। तो ज्वाइन इंडियन आर्मी भारतीय सेना ten plus two technical entry scheme course T E S forty seven recruitment दो हज़ार बाईस नोटिफिकेशन आउट हो गया है। आर्मी टी ई एस जुलाई 2022 course, short detail of notification. और बता दें कि जो आपका एप्लीकेशन स्टार्ट हो गया है वो 24 जनवरी से स्टार्ट हो जाएगा। और अगर फीस की बात करें तो जनरल ओबीसी के लिए यहाँ पे ज़ीरो रुपये, एस सी एस टी वालों के लिए भी यहाँ पे ज़ीरो रुपये है। तो आप समझ सकते हैं कि यहाँ पे कोई फ़ीस नहीं लगने वाली है आपके लिए और नो एप्लीकेशन फ़ीस है। और एलिजिबिलिटी में मैंने बता दिया है कि जे मीन्स अनिवार्य कर दिया गया है। अगर J J G J E E means आपका आपके पास है या आपने किया है तो आप इस फॉर्म को भरने के लिए एलिजिबल हैं। और ten plus two intermediate with at least minimum साठ percent physics chemistry and math में आपके लगभग में मिनिमम अगर बात की जाए तो साठ परसेंट मार्क होने चाहिए, ठीक है। और एज क्राइटेरिया जो कि आपको पता है कि टी ई एस में साढ़े सोलह साल से और साढ़े उन्नीस साल तक रहता है। अगर आप हैं एलिजिबल तो भर देना, ठीक है। छोटी मोटी जानकारी है, पोस्ट भी अच्छी खासी है, यहाँ पे नब्बे पोस्ट है, ठीक है। नब्बे पोस्ट यहाँ पे आपकी आई हुई है टी ई एस के लिए। उसके बाद वो भी टेंटेटिव बताया गया है कि इसे बढ़ाया भी जा सकता है। आप जान लेते हैं जैग के बारे में। तो जैग एंट्री जो है आपकी JAG entry twenty ninth entry scheme अक्टूबर 2022 के लिए यहाँ पे नोटिफिकेशन आउट हो गया है। इसका एप्लीकेशन बिगिन आपका 19 जनवरी को हो गया है। लास्ट डेट 17 फरवरी रहने वाले, रहने वाली है। इसमें भी जनरल ओबीसी एससी एसटी के लिए और फीमेल के लिए कोई भी फीस नहीं है, यानी कि नो एप्लीकेबल एप्लीकेशन फ़ीस, यहाँ पे कोई आपकी फ़ीस नहीं है। और Indian army law graduate JAG twenty ninth entry age limit as जो एज क्राइटेरिया है इसका मिनिमम 21 साल और मैक्सिमम 27 साल इसका एज क्राइटेरिया है। और एज रिलैक्सेशन जो कि आपको एस सी एस टी और ओ बी सी के अनुसार में मिलता है वो आपको मिलेगा यहाँ पे, ठीक है। और army JAG entry October JAG man की बात करते हैं तो यहाँ पे छः वैकेंसी आई हुई है, जैग वुमेन के लिए आपकी तीन वैकेंसी आई हुई है। और इसमें भी क्या है, बैचलर डिग्री मांगी गई है लॉ एलएलबी की, ठीक है, एलएलबी की बैचलर डिग्री मांगी गई है जो कि आप देख सकते हैं मिनिमम पचपन परसेंट मार्क आपके होने चाहिए एलएलबी की बैचलर डिग्री में, ठीक है। तो ये था आज का नोटिफिकेशन जो मैंने बता दिया है, शॉर्ट वीडियो के माध्यम से मैंने बताया। आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। और हाँ, एंड में यही बोलूँगा, मेरे TELEGRAM GROUP को ज्वाइन कर लें, क्योंकि सबसे पहले अपडेट मैंने अपने TELEGRAM GROUP पर दे दिया था। तो आप जल्दी से जाइए मेरे TELEGRAM GROUP को ज्वाइन करिए। और अगर हमसे बात करना है तो मेरे जीमेल आईडी पर मुझे कांटेक्ट करिए। जीमेल आईडी कहाँ से मिलेगी, या तो आप यूट्यूब सेक्शन के अबाउट सेक्शन में जा, यूट्यूब के अबाउट सेक्शन में जाके हमारे जीमेल आईडी को कॉपी कर लेना, या तो आप TELEGRAM GROUP के इन्फॉर्मेटिव टैब में जाके मैंने मेंशन कर दिया है, वहाँ से आप जाके मुझे मैसेज कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करना। चैनल पर नया हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर देना। इसी प्रकार से आपको लगातार वीडियो मिलता रहता है। तो फ्रेंड्स, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।